यहलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल यस्टीमैथ कलासेस में वीवर्स आज का यह हमारा तीसरा लेक्चर है तो वीवर्स आज हम बात करेंगे पहले जो है कि सबसेट आफे सेट क्या होता है सबसेट आफे सेट क्या होता है, सबसेट आफे सेट क्या होता है, सबसेट आफे सेट होता है, A and B to set A every element in set B. हमारा जो होगा A and B to set है, set A every element in set B is called A subset B. कोई भी हमारे दो set दिये गए होंगे, set A होगा और एक set B होगा, set A के जितने भी elements होंगे हमारे, set B में होंगे, तो हम इसको कहेंगे कि A set subset off set B, और subset off, जैसे इसका symbol जो होता है, हम A subset B के दोरा इसको indicate करते हैं, जैसे हमारा A होता है, A subset का हमारा क्या है? symbol होता है इसी symbol के द्वारा हम इसको क्या करते हैं denote करते हैं तो आगे दो-चार हम examples देख लेते हैं subset subset आफे sit के subset आफे sit के example जैसे sit A इप कल्टू A, B, C और sit B इप कल्टू A, B, C, D, E तो हमारा जो subset होगा क्या A subset B है हमारा हम यहाँ पर check करेंगे A के जितने elements है A, B, C इसमें भी A, B, C है तो हम कहेंगे A is a subset of B यह जो होगा B का subset होगा इस तरह से एक और example हम देख लेते हैं जैसे हमारा कोई set दिया हुआ है A इप कल्टू 1, 2, 3 और set B इप कल्टू 2, 3, 4 और 5 क्या है हमारा A subset B है A के जो elements है 1, 2, 3 है और यहाँ 2, 3, 4, 5 है एक ऐसा elements 1 है जो set B में बिलांग नहीं कर रहा है हमारा जो होना चाहिए जो A के elements होते है X belong to A X belong to B अगर X जो है A में भी बिलांग कर रहा है और X B में भी बिलांग कर रहा है तो हम कहेंगे A is subset of B लेकिन यहाँ पे है क्या जो हमारा one element है set A में थो belong one is one belong to A but one not belong to B और 2 और 3 देख रहा है यहाँ पे बिलांग कर रहा है to MA je Set B में भी है 2 और 3 जो है set A में है और set B में भी है तो हम कहेंगे A one is not belong to B तो कहेंगे हम A is not subset of B A के से भी elements जो है B में नहीं है इसी तरह से एक और एक्जामपल हम करते हैं जैसे हमारा अगर एक सेट दे दिया एक कल्टू ए और बी हमको इसका दे देता है कि find the total subset of a set यह से हमां question देता है a set a set have two element a set have two element two element find the total subset find the total subset हमारा कोई सेट दिया होता है जैसे सेट दिया हुआ है एसेट फाइंड टू सेट एसेट है टू एलिमेंट फाइंड दा टोटल सबसेट हमारा कोई एक सेट दिया होता है जिसमें क्या है दो एलिमेंट से लिए उसका क्या हमको टोटल सबसेट निकालना होगत क्या करेंगे हम इसका एक फार्मूला होता है 2 की पावर n, टोटल सबसेट जो हम निकालते हैं 2 की पावर n होता है, तो यहाँ पे elements कितने हैं 2 हैं, तो 2 की पावर 2 इपकल 2 कितने सबसेट होंगे, इसके फोर होंगे, जैसे एक जांपल पर हम A और B लेते हैं यहाँ पर, A और B लेते हैं यहाँ पर, तो हम देखेंगे कि A जो है, क्या है, A बिलांग कर रहा है सेट A में, B भी बिलांग कर रहा है सेट A में, और देखेंगे, A, B बिलांग कर रहा है सेट A में, और फाई जो होता है, फाई जो होता है, कोई भी सेट हो, उसका क्या होता, सबसेट होता है फाई हमारा तो इसके कितने टोडल सबसेट बन रहे हैं वन टू थ्री और फोर फोर एलिमेंट्स है जो इसमें बिलांग कर रहे हैं तो इस टाइप से हमारे कितने subset होंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं जैसे एलिमेंट A subset A B subset A और A B A B क्या है subset A का है और 5 क्या है subset A का है तो यहां पर कितने subset हो रहे है 1 2 3 और 4 4 इसके क्या हो रहा है subset हो रहे है तो टोटल subset कितने होएं अगर 2 elements दिया है तो उसके टोटल सबस्ट कितने होगा तू की power यहन तू की power यहन अगर थाच कितने हो जाएंगे subset इसके घुकी power 2 और थाच कितने होंगे फोर इसके क्या होंगे subset होंगे इसी तरह से एक और अग्जामपल से देख लेते हैं यहां से आपका इस टाइप का एक कोशन जो है आपके टीजीटी एक्जाम में पूछा जाता है तो जैसे आप एग्जाम पल। है अपके देख सेएप कल टू अच सीडी और ई पालिमेंस शैइसमें हुपाइंट करना है पाइंड को टोटल संपसेट पाइंडर वाइंड काइंड़ तोटल संपसेट , अगर इसका टोटल इसका निकालना होगा तो कितना होगा इसके लिए क्या करेंगे हम टू की पावरर यहान करके हम इसको फाइंड करते मारा फार्मूला है दू की पावर यह्न पर कितना represent यहाँ रिल्मेट है, यह धाँ लेकं 1123455 है लु की पावर 5, लुट की पावर 5 निकालल्य कितना अगा aos 2 इंटू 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 तो दो दूना टू तू आ फोर टू जए 26 ARE ==== इसमें कितने टॉटल सब्सेट होंगे इसके कृतने डूड अंट 32 उसके च्छा क्या हूंगे दोनिए टूटल सबसेट होंगे तो इसी तरह से इसमें एक का एक को सरन यहां से सबके से बीज़ी से आपको एक को से यहां से मिलेगा टोंटल समय करने के लिए तो हमने टोंटल सब्सट निकाल लिया है और हम अगे लिक होगी होगा ची मिसे लेकर रख़च गोगा सबक्रियाया रहकर सबसेट क्या होता है कि फापर बनाफ repo subset, proper subset जो होता हमारा A and, A and B to set, A and B to set, set A, set A every element, set A every element, in set B and, set B, set B at least, at least one element, at least one element, not in set B, set A, इसका जो definition कहा रहा है, हमारा proper subset का, A and B to set, set A every element, in set B, and set B at least one element, not in set A, A, हमारा कहा रहा है, question में, मतलब definition में, कि A के जो होंगे, सभी elements, B में होंगे, लेकिन B का एक ऐसा elements होगा, जो A में नहीं होगा, तुसे हम क्या बोलेंगे, proper subset, A and B to set, set A every element, in set B, and set B at least one element, in not set A, A is called proper subset, proper subset, proper subset को हम indicate कैसे करते हैं, जैसे A is proper subset B, इसको हम इस तरीके से जो इस symbol के साथ में, जो है, क्या करते हैं, denote करते हैं, अगर हमको proper set A, proper set B, इस type से हम इसको क्या करते हैं, दरसाते हैं, तो हमने समझ लिया, कि हमारा दो set होंगे, एक set A होगा, और एक set B होगा, set A के क्या होंगे, every element, set B में होंगे, but set B at least one element is not in set, A is called proper subset, is called proper subset, हम प्रापर सबसेट के examples देख लेते हैं, प्रापर सबसेट के, हम examples देख लेते हैं, प्रापर सबसेट से भी जो है कि TGT में एक question पूछा गया था, जो है, आपके 2018 के TGT question पेपर उठा कर देखेंगे, उसमें एक question पूछा गया था, जिसे हमारा set A इकल टू, A, B, C, और B इपकल टू, A, B, C, D, E, तो हम इसको कैसे दखाएंगे, A is proper set up B, क्योंकि A का every element set B में है, जैसे यहाँ पे A है, यहाँ पे A है, B यहाँ पे B यहाँ पे, C यहाँ पे, C यहाँ पे, बट D और E, set B का at least one element क्या होना चाहिए, A में नहीं होना चाहिए, तो set B के जो है, D और E ऐसे दो element से, जो set A में नहीं है, तो हम क्या कहेंगे, A is proper subset of B, A is proper subset of B, एक दो और example से हम देख लेते हैं, दे दिया है, जैसे A इप कल्टू, A, B, set B इप कल्टू, P, Q, A, B, क्या है हमारा A proper set B का होगा, हाँ होगा बिल्कुल, क्योंकि A के, A और B जो elements है, set A के, A और B इस set के अंदर हैं, और B के, ऐसे कुछ, at least one, A क्या, एक से अधिक element सोने चाहिए, जो set A में, जो set A में ना हो, हमारे P और क्यों दो, ऐसे elements हैं, जो set A में नहीं है, इसको हम कहेंगे, A is proper set of B, A is proper set of B, A is proper set of B, एक कोशन आज से आप देख सकते हैं, इसका जब हम total number of proper set निकालते हैं, एक फार्मूला, total number of, total number of, proper subset, total number of proper subset हम जब निकालते हैं, तो उसका फार्मूला होता है, 2 की पावर यहन माइनस 1, अर्थात 1 ऐसा elements होता था, जो set A में नहीं होना चाहिए, इसके लिए यहाँ पर 2 की पावर यहन माइनस 1 लगा देते हैं, 2 की पावर यहन माइनस 1, जैसे मारा एक set दे दिया है, यहाँ पर देखिए, set A इकल टू, A, B, C, D, A, B, C, D, 4 elements हैं, और इसका हमको क्या करना है, proper subset निकालना है, कि इसके total possible, आप total proper subset कितने होंगे, तो कैसे निकालेंगे हैं, इसके लिए total proper subset, TPS हम लिग देते हैं, इसके लिए total proper subset, निकालने के लिए TPS लिग देते हैं, तो 2 की पावर एन माइनस 1, 2 की पावर एन माइनस 1 होगा, 2 की पावर एन कितना है, एन के कितने element हमारे जो element होंगे, हम उसको find करेंगे, देखेंगे, 1, 2, 3, 4, इसके elements कितने हैं, 4 element है, तो 2 की पावर 4 माइनस 1, 2 की पावर 4 कितना हो जाएगा, ह्यों तीकिंव फंकि ranging from 160-1 क ओका हमारा 15 कि हमारे कितने टोटल सब्सेट होंगे 15 इसकी क्या होंगे टोसब्सेट होंगे जैसे इसमें क्या होता है इखेप्ष आपर हम सब स्कूर्स वह होगा क्योंकि एक सब्सक्राइब को एक ऐसा ऐलीमेंस जो एमन pięo नहीं है इसको तो डिफाइन नहीं कहा रहा है क्योंकि A के सभी element set A में है और set A के element A है अर्था एक ऐसा subset possible होगा जो कम होगा इसलिए इसमें से 2 की पाउर यान माइनस 1 हम 1 कम कर देते हैं ठीक तो आगे हम देखेंगे फिर एक दो ग्यांपल जैसे हमारा एक सेट दे दिया A equal to 123 set B equal to 231 क्या A proper subset आप B का है 1 2 3 तो इसमें भी है 1 2 और 3 element इसमें भी है बट B का ऐसा one elements होना चाहिए एक ऐसा इसमें elements होना चाहिए जो A में ना हो लेकिन आप यह क्या है A के every element set B में है और set B के every element set A में है तो यह क्या होगा A is not proper subset of B A is not proper subset of B हम देखेंगे इसके बाद power set क्या होता है पावर सेट क्या होता है पावर सेट हमारा क्या होता है पावर सेट जो होता है A set A set A set total number of total number of subset is called power set power set A and A set total number of subset is called power set और power set को हम इंडिकेट कैसे करते हैं P आप A के द्वारा इसको क्या करते हैं इंडिकेट करते हैं इसके दो एक एक जामपल से देखेंगे हम इसका जो जैसे यहां से एक पूछा जाएगा जरूर यहां से भी कोशन बनते हैं तो आपको इस टॉपिक को जो किलियर करके चलना है देखो एक्जामपल में इसे मारा सेट है सेट एकल टू ते दिया वन और टू फाइंड दा पी आप ए पी आप ए पी आप निकालने के लिए क्लिए इसकाइवाए यहें स्कौाइळ खोगा यहन इस्कौाइअ की वैइलू कितना है वन और टू का थीं टू कर नतू किसिके तो टू कब containing ऊनगे फोर होगा हमारे इसके टॉटल सुप्र ठЭ« करके फोर आंगे यही हमारा इस तरीकास कहें त होर्त से इस तरीके से P, P of A, आपको इसका निकालना है, अर्थात P of A का पावर सेट, फिर उसके जो आएंगे उसका पावर सेट, और फिर उसके जो इलिमेंट्स आएंगे उसका पावर सेट हमको फाइंड करना है, हमको पता है P of A equal to कितना होता है, N square, ठीक, तो P of A, N square, हमें जो सेट दे दिया माल लीजी, A equal to, P equal to, हमारा जो है, हमको, यहां से नहीं, सेट मान के लेकर चलेंगे, क्योंकि, सेट हमारा जैसे A equal to दे दिया, 1 और 2, इसका हमको क्या करना है, 3 times जो है, पावर सेट ग्याद करना है, तो P of A equal to N square, इसमें कितने elements है, 2 elements है, तो P of A equal to कितना हो जाए सबस्के दाएगा, और और मंड fellows हो हो जाएगा, इसके बाद हम, यहां तक निकालेंगे, यहां तक लेंगे इसका, okay, P of A पुला जो हूब निकालेंगे यहां पे कितनी वारत हैं थृत टाइम Ohio पी आमच हम को निकालेंगे पाउर शोट फिन उसके बाद पी आप एक होल प्रिफिट निकालेंगे इसका निकालेंगे इसका फिर निकालेंगे प्र कितना होगा होगा स्वला का स्कॉयड का स्वेड करेंगे यह 9 गाट तो इसकॉयर कितना हो जाएगा कि 126 कितना होगा 256 है कि हम आसा करते हैं जो आपको आज इस लेक्चर में समझाया ब्लच और प्रापर अब शबसेट और जो इसके बाद पावर सेट आपको समझ में आया होगा तो वीवर्स अगर आपको कहीं पर कोई कंफ्यूज़ों आप कमेंट बाक्स में जरूर बताइएगा और हाँ एक शी हमने बताना आपको फूल गया जैसे कि हमारा गर कोई शेंबल इस तरह से होता है उभा जैसे अगर वी इजा इसको हम पड़ते हैं बी इजे फ्राप इजी उपर सेट और इसको हम पड़ते हैं इसको पड़ते हैं इसको हम पढ़ते हैं B, E js a B, E js a super, a super set of a B, E js a super set of a symbol होता है हमारा, इसको super set का symbol बोलते हैं और तो ए के जितने element से B में उपस्तित हैं B, E js a super set of a हम इसको पढ़ते हैं तो भीवर्स आपको हम समझते हैं कि आपको समझिव होगा अगर आपको किसी भी टॉपिक पर कहीं कंफ्यूजन आप कमेंट बाक्स में कमेंट करें जरूबता आईएगा तो अगले टॉपिक में मिलें तब तक लिए जाएं